हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Horizon Classes. So दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम B.Com फर्स्ट सेम का SEP Syllabus कह लीजिए या तो फिर B.Com फर्स्ट सेम का एनईपी रिवाइज्ड सिलेबस कह लीजिए दोस्तों, ये आज के इस वीडियो में हम आज देखेंगे दोस्तों। ये वीडियो हमारा पर्टिकुलरली होने वाला है Karnatak University Dharwad वालों के लिए दोस्तों। सो जो भी KUD से देख रहा है उनके लिए हमारा आज का वीडियो होने वाला है दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम B.Com फर्स्ट सेम में आपको टोटल कितने सब्जेक्ट्स रहेंगे और वो सब्जेक्ट्स आपको टोटल कितने मार्क्स के लिए रहेंगे और कौन सा सब्जेक्ट आपको लैंग्वेज रिलेटेड रहेगा, कौन सा सब्जेक्ट आपको कॉमर्स रिलेटेड रहेगा और कौन सा सब्जेक्ट आपको कंपलसरी सब्जेक्ट रहेगा, ये सारे कॉन्सेप्ट हम आज की इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। सो चलिए दोस्तों, हमारे वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आपको B.Com फर्स्ट सेम के लिए दोस्तों टोटल सेवन सब्जेक्ट्स रहेंगे दोस्तों। चलिए कौन से कौन से है देखते हैं दोस्तों। फर्स्ट आपको रहेगा लैंग्वेज फर्स्ट। लैंग्वेज फर्स्ट आपको सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों। इसमें आप कौन सा भी लैंग्वेज अपना चूज कर सकते हैं दोस्तों, चाहे ये आपका हिंदी हो सकता है, चाहे कन्नड़ा हो सकता है, चाहे संस्कृत हो सकता है, या तो फिर उर्दू हो सकता है, या तो फिर कौन से भी लैंग्वेज आप चूज करते हो आपका फर्स्ट लैंग्वेज दोस्तों। उसके बाद हमारा सेकंड लैंग्वेज है, सब्जेक्ट सब्जेक्ट है हमारा second language second language second हमारा सेकंड सब्जेक्ट है दोस्तों। यहाँ पर आपको इंग्लिश सब्जेक्ट आपको यहाँ पर लेना होता है दोस्तों। इंग्लिश सब्जेक्ट यहाँ पर आपको सेकंड सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों। उसके बाद थर्ड सब्जेक्ट की तरफ आ जाइए। थर्ड सब्जेक्ट रहेगा फाइनेंशियल अकाउंटिंग। फाइनेंशियल अकाउंटिंग यहाँ पर आपको थर्ड सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों। ये आपको प्रॉब्लमेटिक सब्जेक्ट रहेगा, यानी इसमें आपको प्रॉब्लम्स करने रहेंगे। जैसे आप पीयूसी में अकाउंटेंसी सब्जेक्ट पढ़ते थे, वैसे यहाँ पर फाइनेंशियल अकाउंटिंग आपको पढ़ना है दोस्तों। उसके बाद फोर्थ सब्जेक्ट है management theory and practice. So fourth subject management theory and practice दोस्तों, ये आपको थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, यानी इसमें आपको थियरी सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों और इसमें आपको मैनेजमेंट रिलेटेड पढ़ना रहेगा दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों, फिफ्थ सब्जेक्ट में आपको दो सब्जेक्ट्स रहेंगे। दो सब्जेक्ट्स में आपको चूज करना रहेगा। ये दो सब्जेक्ट में या तो फिर आपके कॉलेज वाले आपको चूज करके देंगे या तो फिर आपको ऑप्शन देंगे कि आप ही खुद चूज करो बोल के। दो सब्जेक्ट्स है दोस्तों, प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग एक सब्जेक्ट है और दूसरा सब्जेक्ट हमारा बिजनेस मैथमेटिक्स है। सो प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग दोस्तों आपको मार्केटिंग रिलेटेड पढ़ना रहेगा, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट रहेगा, और बिजनेस मैथमेटिक्स दोस्तों आपको मैथमेटिक्स के बारे में कुछ कॉन्सेप्ट रहेंगे, ये आपको प्रॉब्लमेटिक सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों। देख लीजिए, अगर आपको चूज करना है तो आप इन दोनों में से कौन सा भी चूज कर लीजिएगा दोस्तों। अगर मेरी राय लेंगे तो प्रिंसिपल्स ऑफ मार्केटिंग आपको बढ़िया रहेगा दोनों में से दोस्तों। उसके बाद सिक्स्थ सब्जेक्ट आ जाइए, business economics first. Sixth subject business economics first subject है दोस्तों। जो आपने पीयूसी में इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट पढ़ा था वही यहां पर पढ़ना रहेगा दोस्तों। इसमें आपको थ्योरी भी रहेगा और एक दो प्रॉब्लम भी रहेंगे दोस्तों। सो दोस्तों अब हमारा आ जाइए लास्ट सब्जेक्ट, ये आपको कंपलसरी सब्जेक्ट रहेगा दोस्तों।
और सेवंथ सब्जेक्ट है constitutional values first. Constitutional values first आपको कंपलसरी सब्जेक्ट रहेगा और इसमें आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में आपको पढ़ना रहेगा दोस्तों, और ये आपको कंपलसरी सब्जेक्ट है। सो, दोस्तों ये हमने देखे सारे हमारे सेवन सब्जेक्ट दोस्तों। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब इसमें देखेंगे हम आपको ये सब्जेक्ट्स कितने कितने मार्क्स के लिए रहेंगे दोस्तों। सो, दोस्तों ये जो शुरू के सिक्स सब्जेक्ट कह लीजिए, ये पकड़ लेके बिजनेस मैथमेटिक्स, जो सेवन सब्जेक्ट है कॉन्स्टिट्यूशन वैल्यूज को साइड में रख के, ये जो सिक्स सब्जेक्ट कह लीजिए या तो फिर सेवन सब्जेक्ट जो इसमें चूज है, सेवन सब्जेक्ट दोस्तों आपको हंड्रेड मार्क्स के लिए रहेंगे, जिसमें से ट्वेंटी मार्क्स आपके टीचर्स के हाथ में रहेंगे। टीचर्स के हाथ में आने दोस्तों। फर्स्ट इंटरनल से आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे, सेकंड इंटरनल से फाइव मार्क्स मिलेंगे और असाइनमेंट्स के आपको टेन मार्क्स मिलेंगे। ये आपके यूनिवर्सिटी वालों ने नोटिफिकेशन में ही बता दिया है दोस्तों। ये ट्वेंटी मार्क्स आपको ऐसे मिलेंगे और ये एटी मार्क्स का आपको पेपर लिखना रहेगा आपके एग्जाम में। सो ट्वेंटी प्लस एटी करें तो हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर रहेंगे। ये जो सेवन सब्जेक्ट्स है आपके सेवन सब्जेक्ट्स के हंड्रेड मार्क्स पेपर रहेंगे। जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज की बात करेंगे दोस्तों, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज का आपको मार्क्स रहेंगे फिफ्टी मार्क्स, फिफ्टी मार्क्स का सब्जेक्ट रहेगा, जिसमें से टेन मार्क्स में से आपके टू पॉइंट फाइव आपके फर्स्ट इंटरनल्स के एंड टू पॉइंट फाइव आपके सेकंड इंटरनल के और फाइव मार्क्स आपके असाइनमेंट्स के रहेंगे दोस्तों। और ये फोर्टी मार्क्स का आपका पेपर रहेगा, टेन प्लस फोर्टी करेंगे तो फिफ्टी मार्क्स का आपका पेपर रहेगा दोस्तों। सो दोस्तों टोटल आपको सेवन सब्जेक्ट रहेंगे B.Com फर्स्ट सेम के लिए और आपको total marks BCom first sem में सिक्स फिफ्टी मार्क्स रहेंगे दोस्तों। सो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। सो, दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो दोस्तों। I hope आपको हमारा आज का वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा दोस्तों। अगर हमारा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। Thank you so much.